हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस नए सेशन में, जिसका नाम है महत्वपूर्ण एग्जाम शूटर। इस सेशन में हम सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित विगत दस वर्षों में विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्नों का संग्रह प्रस्तुत करेंगे। इस वीडियो में हम तथ्यों के साथ साथ कंसेप्ट को भी समझने का प्रयास करेंगे। इस वीडियो में जानने के लिए बहुत कुछ है, समझने के लिए बहुत कुछ है, तो आइए शुरू करते हैं। हमारा आज का पहला प्रश्न है, सिंधु घाटी सभ्यता का संबंध किस काल से है? देखिए, ये कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है। इसमें कॉन्सेप्ट के आधार पर जानने के लिए तीन महत्वपूर्ण बातें हैं। पहली, कि प्राग ऐतिहासिक काल उस काल को कहा जाता है जिसमें अध्ययन सामग्री के रूप में साहित्यिक स्रोत उपलब्ध नहीं होते हैं। आद्य ऐतिहासिक काल उस काल को कहा जाता है जिसमें अध्ययन सामग्री के रूप में साहित्यिक स्रोत उपलब्ध होते हैं पर उनको पढ़ा नहीं जा सका है। ऐतिहासिक काल उस काल को कहा जाता है जिसमें अध्ययन के रूप में साहित्यिक स्रोत उपलब्ध होते हैं और उनको पढ़ा भी जा सका है। जैसा कि आप जानते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता के लिपि को पढ़ा नहीं जा सका है, यही कारण है कि इसको आद्य ऐतिहासिक काल की श्रेणी में रखा जाता है। आज का दूसरा प्रश्न है, कार्बन डेटिंग पद्धति के अनुसार सिंधु सभ्यता का कालक्रम क्या है? इसका आंसर होगा तेईस सौ पचास से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व। कहीं कहीं किसी किताब में आपको ये पच्चीस सौ से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व भी मिलेगा। ये आधुनिक पद्धति है कार्बन डेटिंग, जिसके आधार पर किसी भी सभ्यता के आयु का आकलन किया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता की जानकारी का मुख्य स्रोत क्या है? इसका आंसर होगा पुरातात्विक स्रोत। जैसा कि आप जानते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि को नहीं पढ़ा जा सका है, इसलिए वहां से इस सभ्यता के संबंध में जानकारी की जानकारी का अभाव होता है। इसलिए इसकी जानकारी के लिए हमें पूर्ण रूप से पुरातात्विक स्रोतों पर ही निर्भर रहना पड़ता है। पुरातात्विक खुदाई के द्वारा जो भी सामग्रियां मिलती हैं उसके आधार पर इस सभ्यता का आकलन किया जाता है, इसके विषय में जानकारी इकट्ठी की जाती है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम। सिंधु घाटी सभ्यता को गैर आर्य सभ्यता कहा जाता है क्यों? यह भी एक कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, इसको समझने की जरूरत है। सिंधु घाटी सभ्यता एक शहरी उच्च विकसित अवस्था थी, ठीक है, और आर्यों की सभ्यता ग्रामीण सभ्यता थी। यही कारण है कि सिंधु घाटी सभ्यता को गैर आर्य सभ्यता भी कहा जाता है। आर्य सभ्यता के बारे में हम अगले अध्याय वैदिक संस्कृति में पढ़ेंगे। इसमें देखेंगे कि इनके द्वारा विकसित सभ्यता एक ग्रामीण सभ्यता थी और सिंधु घाटी सभ्यता एक शहरी सभ्यता थी। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, सर्वप्रथम 1826 ईस्वी में किसने हड़प्पा के टीलों का उल्लेख किया था? इसका आंसर होगा चार्ल्स मेसोन। चार्ल्स मेसोन एक ब्रिटिश सर्वेक्षक एवं पुरातत्वविद था। इसने 1826 में सर्वप्रथम हड़प्पा के टीलों का उल्लेख किया था। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, वह कौन था जो हड़प्पा के टीलों के महत्व को नहीं समझा पाया? इसका आंसर होगा कनिंघम। दरअसल 1826 में जिन हड़प्पा के टीलों का उल्लेख चार्ल्स मेसोन ने किया था, उन्हीं टीलों का सर्वेक्षण 1861 ईस्वी में कनिंघम ने कराया था। सर्वेक्षण तो इसने कराया था, लेकिन इसके महत्व को वो समझा नहीं पाया था। आपको ज्ञात हो कि कनिंघम को भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग का जन्मदाता भी कहा जाता है, पितामह भी कहा जाता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम। रॉयल एशियाटिक सोसाइटी में किसने अपना लेख प्रतिवेदित किया था? इसका आंसर होगा जे एफ फ्लीट। जे एफ फ्लीट एक ब्रिटिश इतिहासकार था। इसने 1912 ईस्वी में एशियाटिक सोसाइटी में अपना लेख प्रतिवेदित किया था, जिसका संबंध सिंधु घाटी सभ्यता से था। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। हड़प्पा सभ्यता, हड़प्पा नामक स्थल की खोज किसने की थी? इसका आंसर होगा दयाराम साहनी। 1921 में दयाराम साहनी ने हड़प्पा नामक स्थल का की खोज की थी। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, मोहनजोदड़ो जाने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? इसका आंसर होगा राखल दास बनर्जी। इसको आर डी बनर्जी भी कहा जाता है। राखल दास बनर्जी ने 1922 ईस्वी में सर्वप्रथम मोहनजोदड़ो की खोज की थी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम। मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत कौन सी थी? इसका आंसर होगा अन्नागार। देखिए, मोहनजोदड़ो जो था हड़प्पा सभ्यता का एक बेहद ही महत्वपूर्ण स्थल है। यहाँ से बहुत सी सारी पुरातात्विक चीज़ें मिली हैं जिनके आधार पर इस सभ्यता का आकलन किया जाता है। तो उसमें एक अन्नागार मिला है जिसको सिंधु घाटी सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत कहा गया है। क्यों कहा गया है भाई? इसलिए कहा गया है क्योंकि इसकी लंबाई पैंतालीस दशमलव एक सात मीटर और चौड़ाई पंद्रह दशमलव दो सात मीटर है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम। अगला क्वेश्चन है, सबसे पहले सिंधु सभ्यता के काल का निर्धारण किसने किया था? ठीक है, इसका आंसर होगा जॉन मार्शल। जॉन मार्शल ने 1931 ईस्वी में सर्वप्रथम सिंधु सभ्यता के काल का निर्धारण किया था और वो था क्या, 2350 से 3250 से 2750। ठीक है, जॉन मार्शल ने 1931 में सिंधु घाटी सभ्यता के काल का निर्धारण सर्वप्रथम किया था। उस काल का निर्धारण क्या था, 3250 से 1750। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम। अगला क्वेश्चन हमारा है, सिंधु सभ्यता का दक्षिणतम स्थल कौन सा था?
इसका आंसर होगा दायमाबाद। दायमाबाद महाराष्ट्र अहमदनगर जिले में स्थित है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। सिंधु सभ्यता के कितने स्थल हैं जिन्हें नगर कहा जा सकता है? जैसा कि आप जानते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता के अंतर्गत बहुत सारे स्थलों की खुदाई हुई है, उसके बहुत सारे स्थल प्रकाश में आए हैं, लेकिन उनमें सात ऐसे स्थल हैं जिनको नगर की संज्ञा दी गई है। सात नगर कौन से हैं? हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, लोथल, चान्हुदड़ो, कालीबंगा, बनावली और धौलावीरा। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। सिंधु सभ्यता के महत्वपूर्ण बंदरगाह कौन थे? इसका आंसर होगा लोथल और सुरकोतड़ा। लोथल और सुरकोतड़ा दोनों ही गुजरात में स्थित हैं। लोथल काठियावाड़ क्षेत्र में है और सुरकोतड़ा कच्छ की रण में है। ठीक है, ये दोनों सिंधु घाटी सभ्यता के बेहद महत्वपूर्ण बंदरगाह थे। यहाँ से समुद्री मार्ग के द्वारा विदेशी व्यापार को संपन्न किया जाता था। सिंधु घाटी सभ्यता का बहुत ही देशों के साथ व्यापारिक संबंध थे जो इन्हीं के माध्यमों से संपादित होते थे। अगला प्रश्न देखते हैं, सिंधु सभ्यता में मुख्य सड़क को क्या कहा जाता था? इसका आंसर होगा राजपथ या प्रथम मार्ग। इसकी चौड़ाई 10 मीटर थी। इसको आप वर्तमान के नेशनल हाईवे से तुलना कर सकते हैं। उस समय की सभ्यता के लिए यह नेशनल हाईवे था, इसकी चौड़ाई 10 मीटर थी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। भारत में सिंधु सभ्यता के सर्वाधिक स्थल किस राज्य में स्थित हैं? इसका आंसर होगा गुजरात। ठीक है, गुजरात में अब तक लगभग 15 से अधिक प्रकाश स्थल प्रकाश में आ चुके हैं। इनमें हम मुख्य रूप से लोथल, रंगपुर, रोजड़ी, प्रभास पाटन, धौलावीरा, देसलपुर, सुरकोतड़ा आदि को शामिल कर सकते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, किस स्थल की मोहरों पर बांध की आकृति मिलती है? इसका आंसर होगा कालीबंगा। कालीबंगा राजस्थान में स्थित है। यहाँ से प्राप्त मोहरों पर बांध की आकृति मिलती है। अगला प्रश्न देखते हैं, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो की खुदाई के प्रभारी कौन थे? इसका आंसर होगा sir John Marshall. Sir John Marshall के नेतृत्व में 1921 ईस्वी में दयाराम साहनी ने हड़प्पा सभ्यता हड़प्पा स्थल और 1922 में राखलदास बनर्जी ने मोहनजोदड़ो की खुदाई की थी। अगला प्रश्न देखते हैं हम, पशुओं में सर्वाधिक किसकी मृग मूर्ति प्राप्त हुई है? इसका आंसर होगा कुबड़ वाला बैल। देखिए, सिंधु घाटी सभ्यता में खुदाई के दौरान बहुत सी मृण मूर्तियां मिली हैं। उन मृण मूर्तियों में सर्वाधिक मृण मूर्ति कुबड़ वाले बैल की मिली है। और ये कहाँ से मिली है? ये मिली है हड़प्पा और मोहनजोदड़ो से। ये एक विशेष प्रकार के बैल की आकृति थी। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, किस एक स्थल से नहरों का साक्ष्य मिला है? इसका आंसर होगा सुरतगोई। सुरतगोई अफगानिस्तान में स्थित है। यहाँ से नहरों का साक्ष्य मिला है, जिससे इस बात जिससे यह बात स्पष्ट होती है कि वहाँ पे कृषि कार्य नहरों के द्वारा संपादित होते थे, कृषि कार्य होते थे, जिसका माध्यम नहर थे। ठीक है, इसका इसका आंसर होगा सुरतगोई। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, कौन सा हड़प्पाई स्थल स्तूपों के शहर के नाम से जाना जाता है? इसका आंसर होगा मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो एक बहुत ही महत्वपूर्ण स्थल है। यहाँ से बहुत से सारे स्तूप की आकृति, स्तूप की आकृति से तात्पर्य हमारा है, जैसे बृहद स्नानागार मिला है, बृहद अन्नागार मिला है, तो स्तूपों की आकृति के कारण इसे स्तूपों का शहर भी कहा जाता है और इसको मृतकों का टीला भी कहा जाता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। घोड़े की मृण मूर्तियां किस स्थल से प्राप्त हुई है? देखिए ये एक कॉन्सेप्टुअल क्वेश्चन है, इसको आप समझने का प्रयास करिए। घोड़े की मृण मूर्ति लोथल से प्राप्त हुई है। इसमें कॉन्सेप्ट क्या है? कॉन्सेप्ट इसमें यह है कि घोड़ा सिंधु घाटी सभ्यता का पशु नहीं था, वो एक बाहरी आक्रमण का द्योतक है। इसके अवशेष लोथल में मिले थे, सुरकोतरा में भी मिले हैं, जिसके कारण घोड़े को यहाँ का मान लिया गया है, लेकिन ऐसा नहीं है। सिंधु घाटी सभ्यता के अंतर्गत घोड़ा एक पालतू जानवर नहीं था। घोड़ा आर्यों का प्रिय पशु था, जिसका अध्ययन हम वैदिक संस्कृति में करेंगे। तो इसे आकलन ये किया गया है कि यह बाहरी आक्र-, बाहरी आक्रमण का द्योतक है घोड़ा। ठीक है, अगला प्रश्न देख लेते हैं। हड़प्पा के किस स्थल से उन्नत जल विकास, उन्नत जल प्रबंधन प्रणाली का पता चलता है? इसका आंसर होगा धौलावीरा। धौलावीरा एक महत्वपूर्ण हड़प्पाई स्थल है जिसकी खोज आर एस बिष्ट ने उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में की थी और यहाँ की जल प्रबंधन प्रणाली जो है वो बहुत ही विकसित अवस्था में थी। यही कारण है कि इसने जो शहरीकरण कहा जाता है कि एक शहरीकृत सभ्यता थी सिंधु घाटी सभ्यता, उसका सबसे बड़ा कारण एक ये भी है कि इसमें यहाँ जल प्रबंधन की प्रणाली बेहद ही प्रसिद्ध थी और बहुत ही उन्नत अवस्था में थी, जो कि धौलावीरा से प्राप्त हुई है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। हड़प्पा के मिट्टी के बर्तनों पर सामान्यतः किस रंग का प्रयोग हुआ है? इसका आंसर होगा लाल। हड़प्पा में मिट्टी के बर्तन जितने मिले हैं उसमें सबसे ज्यादा लाल रंग का प्रयोग हुआ है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। किस स्थल से लकड़ी के अन्नागार का साक्ष्य मिला है? इसका आंसर होगा लोथल। जैसा कि पूर्व में हमने बताया आपको कि मोहनजोदड़ो में भी अन्नागार मिला है, लेकिन मोहनजोदड़ो का अन्नागार ईंट का बना हुआ है और लोथल का अन्नागार लकड़ी का बना हुआ है। दोनों में ये अंतर है, दोनों में को स्पष्ट रूप से समझने की जरूरत है, यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं। मोहनजोदड़ो से प्राप्त पुजारी की मूर्ति किस प्रजाति की थी? देखिए ये एक कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, इसको समझने का प्रयास करिए। मोहनजोदड़ो में उस समय मुख्य रूप से चार प्रकार के प्रजाति पाई जाती थी। चार प्रकार की प्रजाति के लोग पाए जाते थे। कौन कौन थे भाई? तो पहला था प्रोटो ऑस्ट्रेलाइट, दूसरा था भूमध्यसागरीय, तीसरा था अल्पाइन, चौथा था मंगोलाइट। ठीक है, तो मोहनजोदड़ो में जो एक पुजारी की मूर्ति मिली है उसको इतिहासकारों के द्वारा कहा गया है कि यह मंगोलाइट प्रजाति की थी, मूर्ति थी। ठीक है, अगला प्रश्न देख लेते हैं। चान्हुदड़ो का उत्खनन किसके नेतृत्व में हुआ था? इसका आंसर होगा मैके। मैके ने 1935 ईस्वी में चान्हुदड़ो नामक स्थल की खोज की थी।
अगला प्रश्न देखते हैं, वह स्थल कौन है जहाँ घरों की खिड़की व दरवाजे मुख्य सड़क की ओर खुलते थे? ये देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये कई एग्जाम में पूछा जाता है और बार बार पूछा जाता है, इसको आप समझने की जरूरत है। पूछने का कारण यह है कि हड़प्पा स्थल में जितने भी घर मिले हैं उनके खिड़की और दरवाजे मुख्य सड़क से विपरीत गली में खुलते थे, लेकिन लोथल एक ऐसा स्थल है जहाँ पे इसके खिड़की और दरवाजे, यहाँ के घरों के खिड़की और दरवाजे मुख्य सड़क की ओर खुलते हैं। तो इसके पूछे जाने का सबसे बड़ा कारण यह है। ठीक है, अगला प्रश्न हम देख लेते हैं, किसका कथन है कि हड़प्पा तथा मोहनजोदड़ो सिंधु सभ्यता की दो पृथक राजधानियां थी? इसका आंसर होगा स्टुअर्ट पिगट। पिगट महोदय ने सिंधु घाटी सभ्यता के लिए हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को दो पृथक राजधानियां बताया है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, हड़प्पाई समाज कितने वर्णों पर आधारित था? ये देखिए कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, इसको समझिए। हड़प्पाई समाज वर्तमान में प्रचलित जो सामाजिक संरचना है भारत की, जैसे कि यहाँ जाति व्यवस्था पर आधारित समाज है, तो उस समय वर्ण व्यवस्था पर आधारित समाज था और उस वर्ण में भी मुख्यतः चार लोग शामिल थे। कौन कौन थे? योद्धा, विद्वान, व्यापारी और श्रमिक। ठीक है, तो हड़प्पाई समाज, समाज मुख्यतः चार समा, समा, चार वर्णों पर आधारित था, जिसमें योद्धा, विद्वान, व्यापारी और श्रमिक थे। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, हड़प्पा सभ्यता के समाज का स्वरूप क्या था? इसका आंसर होगा मातृसत्तात्मक। देखिए ये भी एक कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है। मातृसत्तात्मक समाज हड़प्पा समाज को, हड़प्पाई सभ्यता को इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ पे बहुत सी सारी मातृ देवी की मूर्ति मिली है। ठीक है, तो इसे इतिहासकारों के द्वारा आकलन किया गया है कि यहाँ पे मातृ देवी की पूजा अधिक होती है, यानी ये मातृसत्तात्मक सभ्यता का स्वरूप था। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, सिंधु किस हड़प्पाई स्थल से स्टेडियम का साक्ष्य मिला है? इसका आंसर होगा धौलावीरा। ठीक है, धौलावीरा एक ऐसा स्थल है जहाँ पे स्टेडियम नुमा, नुमा एक आकृति मिली है जिसको वर्तमान के स्टेडियम के से तुलना की जाती है। अगला प्रश्न देखते हैं, किस स्थल से प्राक हड़प्पा के साक्ष्य नहीं मिले हैं? इसका आंसर होगा सुरकोतड़ा गुजरात। सुरकोतड़ा गुजरात से प्राक हड़प्पा के स्थल नहीं मिले हैं। ठीक है, चलिए हम अगला प्रश्न देखते हैं, किस स्थल का विनाश भूकंप आने के कारण हुआ था? इसका आंसर होगा सुतकोतड़ा। जैसे कि आप जानते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता के विभिन्न स्थलों के विनाश के लिए विभिन्न कारणों को जिम्मेवार माना गया है। उसी प्रकार इतिहासकारों का मानना है कि सुरकोतड़ा नामक स्थल का विनाश भूकंप आने के कारण हुआ था। तो जगपति जोशी ने सर्वप्रथम उन्नीस सौ चौंसठ में इस स्थल की खोज की थी। किसकी? सुतकोतड़ा की, और इसके विनाश का कारण माना गया है भूकंप को। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, रोटी बनाने का चकला कहाँ से प्राप्त हुआ है? इसका आंसर होगा आलमगीरपुर। आलमगीरपुर मेरठ उत्तर प्रदेश में स्थित है। इस स्थल के संबंध में एक बेहद महत्वपूर्ण तथ्य ये है कि यह सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे पूर्वी स्थल है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, बारहसिंगा का साक्ष्य किस स्थल से प्राप्त हुआ है? इसका आंसर होगा आमरी। आमरी पाकिस्तान के सिंध प्रांत में स्थित महत्वपूर्ण हड़प्पाई स्थल है। अगला प्रश्न देखते हैं, किस मोटा मेसोपोटामियाई स्थल से हड़प्पाई मुहरें मिली हैं? देखिए ये कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, इसको आप समझने का प्रयास करिए। जैसे कि आप जानते हैं कि हड़प्पा सभ्यता और मेसोपोटामिया की सभ्यता दोनों समकालीन सभ्यताएँ थी। तो ये समकालीन सभ्यताएँ क्यों थी, क्या कारण था कि इसको समकालीन सभ्यताएँ कहा जाता है? इसका सबसे बड़ा कारण यह है कि हड़प्पा सभ्यता की कुछ चीज़ें मेसोपोटामिया में मिली हैं और मेसोपोटामिया की, की कुछ चीज़ें हड़प्पा सभ्यता में मिली हैं। यही कारण है कि इसको समकालीन सभ्यता कहा जाता है। तो इसमें पूछ रहा है कि किस मेसोपोटामिया स्थल से हड़प्पाई मुहरें मिली हैं, तो इसका आंसर होगा सूसा और उर। सूसा और उर मेसोपोटामिया का एक दो बहुत महत्वपूर्ण स्थल है, यहाँ से हड़प्पाई मुहरें प्राप्त हुई हैं। अगला प्रश्न है, किस हड़प्पाई स्थल से मेसोपोटामिया की एक बेलनाकार मुहर प्राप्त हुई है? जैसा कि मैंने आपको बताया कि कुछ उसकी चीज़ें कुछ यहाँ मिली हैं, यहाँ की कुछ चीज़ें वहाँ मिली हैं। तो इस प्रश्न में पूछा है कि हड़प्पाई स्थल से मेसोपोटामिया की बेलनाकार मुहर कहाँ से प्राप्त हुई है, तो इसका आंसर होगा मेसोपोटामिया। अगला प्रश्न देखते हैं, मेसोपोटामिया में के अभिलेख में वर्णित दिलमन की पहचान किस देश से की गई है? देखिए ये एक बहुत ही कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, ठीक है। दरअसल मेसोपोटामिया में एक अभिलेख मिला है जहाँ से जिनमें दिलमन, मेलुआ शब्द के चर्चा है। तो जैसे कि मेलुआ की, का, की पहचान इतिहासकारों के द्वारा सिंधु घाटी सभ्यता के रूप में की गई है, उसी प्रकार ये पूछ रहा है कि दिलमन की पहचान किस देश से की गई है, तो इसका आंसर होगा बहरीन। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, हड़प्पावासी टीन का आयात किस देश से करते थे? इसका आंसर होगा अफगानिस्तान। जैसा कि आप जानते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता को एक कांस्य युगीन सभ्यता भी कहा जाता है। कांस्य युगीन सभ्यता इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ पे टीन और तांबा के प्रयोग से कांसा का प्रयोग शुरू हो गया था। ठीक है, तो तांबा तो राजस्थान के खेतड़ी से प्राप्त हो जाता था और टीन के लिए आयात करना पड़ता था, तो ये आयात अफगानिस्तान से किया जाता है। सिंधु वासियों के द्वारा टीन का आयात अफगानिस्तान से किया जाता था। ठीक है, समझ गए। अगला तत्व देखते हैं, हड़प्पावासी किस फसल का निर्यात प्रमुखता से करते थे? इसका आंसर होगा कपास। कपास सिंधु घाटी सभ्यता का एक बहुतायत मात्रा में पा, पाया जाने वाला फसल था। यहाँ से इसका आयात ये लोग बहुत प्रमुखता से करते थे अन्य देशों में। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता में व्यापार संतुलन किसके पक्ष में था? ये देखिए कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है। सिंधु घाटी सभ्यता में व्यापार संतुलन सिंधु सभ्यता के पक्ष में था। ठीक है, व्यापार संतुलन आप जानते होंगे, व्यापार संतुलन किसको कहा जाता है? व्यापार संतुलन आयात और निर्यात के अंतर को व्यापार संतुलन कहा जाता है, ठीक है। तो ये पूछ रहा है कि जो उस समय सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों के द्वारा जो अन्य देशों के साथ व्यापार किया जाता था, तो वो व्यापार संतुलन किसके पक्ष में था? तो वो व्यापार संतुलन सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों के पक्ष में था, सिंधु सभ्यता के पक्ष में था, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, मोहनजोदड़ो की एक मुहर पर किस देश की नाव का अंकन किया गया है? इसका आंसर होगा सुमेरियन नावों का, ठीक है। सुमेरिया की सभ्यता भी सिंधु घाटी सभ्यता के समकालीन सभ्यता थी, जिससे मेसोपोटामिया थी। उसी प्रकार सुमेरियन सभ्यता भी इसके समकालीन सभ्यता थी। यही कारण है कि मोहनजोदड़ो के एक मुहर पर सुमेरियन नावों का अंकन मिला है। समझ गए। अगला प्रश्न देखते हैं, मेसोपोटामिया के प्रमुख प्रवेश का मुख्य बंदरगाह क्या था? मेसोपोटामिया में प्रवेश का मुख्य बंदरगाह कौन था? इसका आंसर होगा ऊर, ठीक है। जैसा कि आप जानते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता में लोथल एक प्रमुख बंदरगाह था, वहां से भारत में प्रवेश किया जा सकता था। उसी प्रकार ये पूछ रहा है कि मेसोपोटामिया में वो कौन सा प्रमुख बंदरगाह था जिसमें वो प्रवेश मुख्य जो प्रवेश का द्वार था, तो इसका आंसर होगा ऊर, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं, मेसोपोटामिया हड़प्पा सभ्यता में अंतर्देशीय परिवहन का मुख्य साधन क्या था? इसका आंसर होगा बैलगाड़ी, ठीक है। बैलगाड़ी, जैसे सिंधु घाटी सभ्यता के लोग बाहर जाने के लिए समुद्री मार्ग का प्रयोग करते थे, नाव से जाते थे। उसी प्रकार जो अंतर्देशीय परिवहन था, एक दूसरे से एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने के लिए ये लोग बैलगाड़ी का प्रयोग करते थे, ठीक है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, किस स्थल से मृदभांड पर सांप की आकृति मिली है? इसका आंसर होगा लोथल। लोथल गुजरात में स्थित है, जैसा कि आप जानते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, युग्म समाधान का साक्ष्य किस स्थल से मिला है? इसका आंसर होगा लोथल। ये भी लोथल, लोथल गुजरात में स्थित है, बहुत ही महत्वपूर्ण स्थल है। यहाँ से बहुत सारी चीजें हिंदू सिंधु घाटी सभ्यता से मिली हैं, तो इसलिए लोथल एक ऐसा स्थल है जिसको आपको इसका हर फैक्ट स्मरण होना चाहिए। यहाँ से बराबर क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। युग्म समाधान का साक्ष्य कहाँ से मिला है? तो वो लोथल। अगला प्रश्न, किस स्थल से कब्र में मालिक के साथ उसके कुत्ते के दफनाए जाने का साक्ष्य मिला है? देखिए यह भी एक कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है। इसका आंसर होगा रोपड़। रोपड़ में एक ऐसा कब्र मिला है जिसमें मालिक के साथ उसके कुत्ते को दफनाया गया है। इससे इतिहासकारों ने आकलन लगाया है कि वो कुत्ता वो पहला जानवर था जिसको मनुष्यों ने पालतू बनाना शुरू किया था। इन इतिहासकारों को ऐसा कहने के पीछे का लॉजिक क्या है? उसके पीछे कहने का लॉजिक ये है कि रोपड़ नामक स्थान से एक ऐसा कब्र मिला है जिसमें उसके मालिक के साथ उसके कुत्ते को दफनाए जाने का साक्ष्य मिला है, ठीक है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, हड़प्पा के कब्रों में ताबूत का निर्माण किस लड़की किस लकड़ी से हुआ है? ठीक है, इसका आंसर होगा देवदारू की लकड़ी।
मतलब जो ताबूत बनाए जाते थे शवों को दफनाने के लिए, वो किस, उसमें किस लकड़ी का प्रयोग किया जाता था? तो इसका आंसर होगा देवदारू। अगला प्रश्न, कांसा का निर्माण किस धातु से होता है? जैसा कि मैंने ऊपर आपको बताया कि का, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत एग्जाम में पूछता है, इसको आप देखिएगा। इसका आंसर होगा टीन और तांबा। ठीक है, टीन अफगानिस्तान से आयात किया जाता था, तांबा राजस्थान के खेतड़ी से मिल जाता था। तो इस हड़प्पावासी टीन और तांबा के मिश्रण से कांसा का निर्माण करते थे। यही कारण है कि इसको कांस्य युग भी कहा जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, हड़प्पा सभ्यता के मुहर मुद्रा बनाने में, मुद्रा बनाने का प्रमुख केंद्र कौन था? इसका आंसर होगा चान्हुदड़ो। चान्हुदड़ो एक ऐसा स्थल है जहाँ पे मुद्रा बहुत व्यापक पैमाने पर बनाया जाता था। अगला प्रश्न देखते हैं, अलंकृत ईंटों का प्रयोग किस हड़प्पाई स्थल पर हुआ है? इसका आंसर होगा कालीबंगा, राजस्थान। ईंटों का प्रयोग तो बहुत सारे स्थलों पे हुआ है सिंधु घाटी सभ्यता में, जैसे मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, सब जगह हुआ है, लेकिन इसमें अलंकृत ईंटों का प्रयोग पूछ रहा है। अलंकृत ईंटों का प्रयोग कालीबंगा से प्राप्त हुआ है। ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये कई एग्जामों में पूछता है। अगला प्रश्न देखते हैं, सिंधु सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता में मुख्य खाद्यान्न फसल कौन सी थी? हम्म, देखिए मुख्य खाद्यान्न फसल थी जौ और गेहूं। प्रमुखता से ये उगाया भी जाता था और प्रमुखता से खाया भी जाता था हड़प्पा सभ्यता के लोगों के द्वारा, इसलिए मुख्य खाद्यान्न फसल कौन थी? गेहूं और जौ। अगला प्रश्न देखते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि किस प्रकार की थी? ये भी एक देखिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इसकी लिपि क्या थी? भाव चित्रात्मक लिपि थी। भाव चित्रात्मक लिपि उस लिपि को कहा जाता है जिनमें विभिन्न चित्रों के माध्यम से भावों को व्यक्त किया जाता है। मतलब इस, इस लिपि, इस प्रकार की लिपि में चित्रों के माध्यम से अर्थ को स्पष्ट करने का प्रयास किया जाता है। तो हड़प्पा सभ्यता में भी में जो लिपि मिली है उसमें चित्रों के माध्यम से ही कुछ कहने का प्रयास किया गया है, लेकिन चूंकि आप जानते हैं कि नहीं पढ़ा जा सका ऐसा लिपि को, इसलिए इसको भावचित्रात्मक लिपि कहा जाता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता में मुहरे बनाने के लिए सर्वाधिक किसका प्रयोग किया जाता था? इसका आंसर होगा सिलखड़ी। ठीक है, सिलखड़ी की मुद्राएं बहुतायत मात्रा में मिली हैं सिंधु घाटी सभ्यता में। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, हड़प्पा सभ्यता के नगरों का पतन कब प्रारंभ हो गया? ठीक है, देखिए ये भी एक कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है। इसका आंसर होगा अठारह सदी, अठारहवीं सदी ईसा पूर्व। ठीक है, जैसे कि कार्बन पद्धति के अनुसार हमने आपको बताया कि इसका निर्धारण किया गया था 2350 से 1750 बीसी। ठीक है, तो 1750 बीसी के पश्चात क्या हुआ कि ये जो नगर थे उसके, हड़प्पा सभ्यता के नगर, उनका पतन प्रारंभ हो गया। तो ये पतन प्रारंभ होना शुरू कब हुआ? 18वीं सदी ईसा पूर्व से। ठीक है, अगला प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता के पतन के लिए पारिस्थितिक संतुलन को किसने जिम्मेवार माना है? इसका आंसर होगा फेयर सर्विस। देखिए हड़प्पा सभ्यता एक विस्तृत सभ्यता थी, अतः इसके विनाश के संबंध में इतिहासकारों का मानना है कि इतने बड़ी सभ्यता का विनाश किसी एक कारण की वजह से नहीं हो सकता है। इसके कारण के लिए बहुत से, इसके पतन के लिए बहुत से कारण जिम्मेवार थे। तो उसी में पारिस्थितिक असंतुलन का कॉन्सेप्ट दिया है फेयर सर्विस ने। इनका कहना था कि हड़प्पा सभ्यता के में पारिस्थितिक असंतुलन हो गया, जिसकी वजह से इस उन्नत विकसित शहरी अवस्था का पतन हो गया। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, बाह्य आक्रमण की अवधारणा किसने प्रस्तुत की? देखिए, जैसे मैंने आपको बताया कि विभिन्न इसके पतन के लिए विभिन्न कारणों को जिम्मेवार माना गया है, जिसमें फेयर सर्विस ने कहा पारिस्थितिक असंतुलन इसके लिए जिम्मेवार थे। उसी प्रकार मार्टिमर व्हीलर ने कहा है कि नहीं, इस सभ्यता के विनाश का कारण था बाह्य आक्रमण। बाहरी लोगों के द्वारा सिंधु घाटी सभ्यता पर आक्रमण किया गया, जिसके पश्चात इसका पतन हो गया। अगला प्रश्न देखते हैं, सिंधु सभ्यता का पतन प्रशासनिक शिथिलता के कारण हुआ था, यह किसने कहा था? तो इसका आंसर होगा जॉन मार्शल। जॉन मार्शल ने सिंधु घाटी सभ्यता के पतन के लिए इसकी प्रशासनिक शिथिलता को जिम्मेवार माना है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, सिंधु सभ्यता के बाद भारत में किस संस्कृति का विकास हुआ? इसका आंसर होगा वैदिक संस्कृति। ठीक है, सिंधु घाटी सभ्यता का पतन 1750 बीसी तक हो चुका था। इसके बाद 1500 बीसी में भारत में एक नई संस्कृति का विकास हुआ, जो कि एक ग्रामीण संस्कृति थी, जिसका नाम है वैदिक संस्कृति। ठीक है, जिसका अध्ययन हम अगले अध्याय में करेंगे। इस प्रकार आपने सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित विभिन्न तथ्यों को बेहद ही आसान भाषा में समझने का प्रयास किया और इस पे आए हुए विगत दस वर्षों के प्रश्नों को हमने इसके तथ्यों और इसके कॉन्सेप्ट को समझने का प्रयास किया। इस प्रकार मुझे आशा ही नहीं बल्कि पूर्ण विश्वास है कि आप सिंधु घाटी सभ्यता से विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाने वाले प्रश्नों को देने की स्थिति में होंगे। बहुत सारी शुभकामनाओं के साथ धन्यवाद।